हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बाल मुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanxp। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 14 September 2019 के ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट Questions. तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं किन किन लोगों ने आज Questions भेजे हैं। तो सबसे पहला नाम है ऋषभ कार्तिक सरिता यादव, तो इनको मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और भी बहुत से लोगों ने Questions भेजे हैं और इनके Questions थोड़े से लेट मिले हैं, जिसकी वजह से हम सभी के Questions शामिल नहीं कर पा रहे हैं। जल्दी ये सभी Questions हम डिस्कस करेंगे क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट Questions हैं और ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इसी तरह आप लोग भी हमें Questions भेज सकते हैं। क्वेश्चन भेजने के लिए आप हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट डाउन कर सकते हैं जो कि आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। आप चाहें तो हमें मेल भी कर सकते हैं info gyan XP at the rate Gmail dot com और आप चाहें तो Questions कमेंट्स में भी सेंड कर सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है एम एस डॉस में अगर आप ई डी यू यहाँ पे एक डायरेक्टरी दी गई है में है तो सी डी एक कमांड होता है, ओनली वन डॉट यहाँ पे लिखा गया है। कमांड के बाद आप कहाँ होंगे? अगर यहाँ पे इस डायरेक्टरी में है और वहाँ पे आप टाइप करते हैं C D command C D dot, यहाँ पे एक सिंगल टाइम्स यूज किया गया है, तो अगर आप ये कमांड यूज करते हैं तो आप डायरेक्टरी में कहाँ पे मूव कर जाएंगे। इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम प्रैक्टिकली बता देते हैं किस तरह से आप किसी डायरेक्टरी को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे सी डी एक कमांड होता है, एम एस डॉस में इस्तेमाल करते हैं डायरेक्टरी को चेंज करने के लिए। तो सबसे पहले समझते हैं ये किस तरह से काम करता है, तो इसको हम प्रैक्टिकली बताएंगे। तो अगर आप विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे M S DOS pre installed आता है। इसको ओपन करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, विंडो के साथ में आर की प्रेस करनी है इस तरह से, और यहाँ पे आपको सी एम डी टाइप करना है। जैसे आप सी एम डी टाइप करके यहाँ पे इंटर की प्रेस करेंगे, ऑटोमेटिक यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट आ जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे यूजर्स लिखा हुआ है, फिर यहाँ पे छोटा सा शॉर्ट में मेरा नाम लिखा हुआ है। तो ये यहाँ पे ये डायरेक्टरी है और इसको अगर हम चेंज करना चाहते हैं, जैसा ये क्वेश्चन में पूछा गया है, यहाँ पे इस डायरेक्टरी की जगह पे लिखा गया है ई डी यू। तो अगर मान लेते हैं ये ई डी यू लिखा है और यहाँ पे हम एक बार सिंगल टाइम सी डी डॉट लिखते हैं तो क्या होगा। यहाँ पे सी डी डॉट अगर आप सिंगल लिखते हैं तो डायरेक्टरी चेंज नहीं होती, और अगर आप सी डी के साथ में डबल डॉट इस्तेमाल करते हैं तो डायरेक्टरी चेंज हो जाएगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे सी डी डॉट। तो यहाँ पे मैंने सी डी डॉट टाइप कर दिया। आप सिंपली यहाँ पे इंटर की प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे सेम डायरेक्टरी में है, कोई भी डायरेक्टरी चेंज नहीं हो रही। तो वहाँ पे क्या होगा, स्लैश ई डी यू दिया होता तो it means उस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा स्लैश ई डी यू। अब अगर हमें डायरेक्टरी चेंज करनी है तो उसके लिए क्या कमांड होगा, तो यहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम डिटेल में बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपको टाइप करना है सी डी डबल डॉट, और जैसे यहाँ पे C D double dot type करेंगे, इसके बाद जैसे इंटर की प्रेस करेंगे आप पीछे की तरफ एक डायरेक्टरी मूव कर जाएंगे। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हम यूजर डायरेक्टरी के अंदर आ चुके हैं। और अगर आप एक साथ डायरेक्टरी से बाहर आना चाहते हैं तो क्या करेंगे, या फिर आप किसी डायरेक्टरी में मूव करना चाहते हैं, जैसे ही वापस हमें उसी डायरेक्टरी में जाना है जहां पे हम थे, तो यहाँ पे आपको लिखना है सी डी स्पेस और यहाँ पे सेम उस डायरेक्टरी का नाम लिखना है जिसके अंदर आप जाना चाहते हैं।
तो यहाँ पे मैंने ये डायरेक्टरी नाम लिख दिया और जैसे हम एंटर करेंगे इस डायरेक्टरी के अंदर आ जाएंगे वापस। तो यहाँ पे आपको कई सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। सी डी डॉट अगर हम सिंगल लिखते हैं तो यहाँ पे डायरेक्टरी चेंज नहीं होगी, और अगर आप सी डी डबल डॉट लिखते हैं तो हम डायरेक्टरी चेंज कर सकते हैं। और सी डी के बाद में कोई भी डायरेक्टरी नेम देते हैं तो आप उस डायरेक्टरी में मूव कर जाएंगे। अब यहाँ पे अगर हमें सीधे सभी डायरेक्टरी से बाहर आके मेन ड्राइव पे आना है तो इसके लिए एक, एक अलग कमांड होता है, सी डी स्लैश हम इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया सी डी स्लैश। अब जैसे ही इंटर की प्रेस करेंगे हम सीधे सी ड्राइव पे आ जाएंगे, सभी डायरेक्टरी से बाहर आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम जैसे इंटर की हिट करते हैं आप देख पा रहे होंगे सी ड्राइव के अंदर आ चुके हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। Single C D single dot के साथ में हम डायरेक्टरी को चेंज नहीं कर सकते हैं। सी डी डबल डॉट के साथ हम सिंगल डायरेक्टरी को चेंज कर सकते हैं और सी डी से सिंपली हम किसी भी डायरेक्टरी में मूव कर सकते हैं। और यहाँ पे सी डी स्लैश से हम सभी डायरेक्टरी से बाहर आ सकते हैं। तो इससे बेस्ड कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पे लिखा है ई डी ओ, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option D slash E D O, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टरी चेंज नहीं होगी। और अगला क्वेश्चन है what is the word processing in LibreOffice Calc. तो यहाँ पे कैल्क नहीं लिखा रहा होगा, या सिंपली ये होगा what is word processing in LibreOffice. यहाँ पे कैल्क इन्होंने शायद अपनी तरफ से लिख दिया होगा या गलती से लिख गया है। तो यहाँ पे वर्ड प्रोसेसिंग क्या होता है लिब्रे ऑफिस में आप सभी को पता होगा, राइटर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइटर। और अगला क्वेश्चन है ट्विटर के एक ट्वीट में मैक्सिमम कितने वर्ड हो सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हम पहले भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने सितंबर मंथ के ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देखे होंगे तो ये वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपने नहीं देखे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट के प्लेलिस्ट से वीडियोस जरूर देखिएगा, इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 280। और अगला क्वेश्चन है shortcut key for slide show in PowerPoint. तो पावर पॉइंट में स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की होती है एफ फाइव। यहाँ पे मैंने नोट डाउन कर दिया, आप चाहें तो अलग से नोट डाउन कर सकते हैं। और इसी तरह से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि करंट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की क्या है, तो शिफ्ट एफ फाइव उसकी शॉर्टकट की होती है। और अगला क्वेश्चन है इंडिया में कॉमर्शियल पेपर जिसको बोलते हैं शॉर्ट में सीपी, तो इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है कि सीपी का फुल फॉर्म क्या है, तो इसका फुल फॉर्म होता है कॉमर्शियल पेपर की शुरुआत कब हुई। ये एक नया क्वेश्चन है और इस तरह के जितने भी नए नए टॉपिक्स हमें ट्रिपल सी एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं, इन सभी टॉपिक्स पे हम अलग से वीडियोस अपलोड करेंगे। ट्रिपल सी ऑनलाइन क्लासेस नाम की एक प्लेलिस्ट है जहां पे इस तरह के सभी टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे और इन पे बेस्ड हम अलग से डिटेल में वीडियो भी अपलोड करेंगे। तो अगर आप अक्टूबर मंथ की तैयारी कर रहे हैं ट्रिपल सी एग्जाम की, तो आप इस प्लेलिस्ट को जरूर फॉलो कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको ट्रिपल सी न्यू सिलेबस पे बेस्ड वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है 1990 में कॉमर्शियल पेपर की शुरुआत हुई, जो कि फाइनेंशियल सर्विस से जुड़ा हुआ है और ये इंडस्ट्री में फाइनेंशियल सुविधा प्रदान करने के लिए कॉमर्शियल पेपर का इस्तेमाल किया जाता है।
और अगला क्वेश्चन है shortcut key of subscript in Writer. ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। मैंने राइटर पे बेस्ड अलग से वीडियो अपलोड किया था जिसमें राइटर की सभी इंपॉर्टेंट कीज को प्रैक्टिकल के साथ बताया, तो अगर आपने नहीं देखा तो उसे देख लीजिएगा, काफी हेल्प मिलेगी एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप सभी को शायद पता होगा, अगर आपने वीडियो देखा है कंट्रोल शिफ्ट प्लस बी इसका राइट आंसर होता है। सब स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट प्लस बी। और अगर हम सुपर स्क्रिप्ट की बात करें तो यहाँ पे बी के जगह पे आता है पी, जो कि सुपर स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की होती है। और अगला क्वेश्चन है how many type of reaction in Facebook. ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, आप दिन भर में कई बार फेसबुक इस्तेमाल करते होंगे तो शायद आपको पता होगा कितने टाइप के रिएक्शंस होते हैं। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी थ्री। यहाँ पे तीन तरह के रिएक्शन होते हैं, आप तो लाइक कर सकते हैं या फिर कमेंट कर सकते हैं या फिर शेयर कर सकते हैं। आप किसी भी पोस्ट के नीचे देखेंगे वहां पे तीन तरीके के रिएक्शंस मिलते हैं आपको, लाइक, शेयर और कमेंट। और अगला क्वेश्चन है बैंक को इंटरनेट से कब जोड़ा गया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप चाहें तो इसको अलग से नोट डाउन भी कीजिएगा। तो 1996 में आईसीआईसीआई बैंक ने इंटरनेट की सुविधा सबसे पहले इंडिया में स्टार्ट की थी, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है यूनिक्स में किसी फाइल का प्रिंट प्राप्त करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है यूनिक्स में किसी फाइल का प्रिंट प्राप्त करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो M B, C P, L P R या फिर पी टी। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C L P R command का इस्तेमाल करते हैं फाइल को प्रिंट करने के लिए। और अगला क्वेश्चन है उमंग ऐप किस मिनिस्ट्री से लॉन्च किया गया। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C electronic and IT मंत्रालय ने उमंग ऐप को लॉन्च किया है। और अगला क्वेश्चन है मैसेंजर किससे संबंधित है, internal messaging, social networking, instant messaging या फिर नन। तो ये काफी सिंपल से क्वेश्चन है, इस तरीके के क्वेश्चन हम पहले भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा इंस्टेंट मैसेजिंग और इसको शॉर्ट में बोलते हैं I am. और अगला क्वेश्चन है जंक मेल का दूसरा नाम बताइए। ये काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, पहले भी हम कई बार इसको एक्सप्लेन कर चुके हैं, तो शायद अगर आपने हमारी वीडियोस देखे होंगे तो याद आ रहा होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो जंक मेल को हम स्पैम मेल के नाम से भी जानते हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी स्पैम। और अगला क्वेश्चन है भारत में उमंग ऐप कब से शुरू हुआ है। इसको भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो आप सभी को पता होगा 23 नवंबर 2017 को उमंग ऐप की शुरुआत हुई या लॉन्चिंग हुई। और अगला क्वेश्चन है लिब्रे ऑफिस में वर्ड काउंट किस मेन्यू में होता है। और इसी तरह एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्ड काउंट कहां पर दिखाई देता है, तो स्टेटस बार पे दिखाई देता है और किस मेन्यू के अंदर ये ऑप्शन होता है। सबसे पहला ऑप्शन है टूल्स, इंसर्ट, फॉर्मेट या फिर एडिट।
तो अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में टूल्स मेन्यू के अंदर जाएंगे तो वहां पे एक वर्ड काउंट का ऑप्शन दिखता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए टूल्स। तो अगर आप यहाँ पे प्रैक्टिकली देखना चाहें तो यहाँ पे टूल्स एक ऑप्शन दिया हुआ है, मेन्यू है, और इसके अंदर जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको वर्ड काउंट का एक ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपके डॉक्यूमेंट में कितने वर्ड्स हैं बिना स्पेस के या विथ स्पेस के, वो सारा कुछ यहाँ से आप देख सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है ब्लॉकचेन क्या है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो ब्लॉकचेन एक तरीके का बही खाता होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड बही खाता होता है जो कि पीयर टू पीयर नेटवर्क पे आधारित होता है या बेस्ड होता है। तो अगर आप इसको इंग्लिश में समझना चाहते हैं तो यहाँ पे इसको मैंने नोट डाउन कर दिया, आप चाहें तो अलग से नोट कर सकते हैं। ये होता है एक distributed ledger on peer to peer network. तो लेजर का मतलब होता है बही खाता, एक डिस्ट्रीब्यूटेड बही खाता है जो कि पीयर टू पीयर नेटवर्क पे बेस्ड होता है। और अगला क्वेश्चन है स्काई कितने बिट्स का होता है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे पहले भी कई बार पूछा जा चुका है, कई बार इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है। तो इसका फुल फॉर्म होता है American standard code for information interchange. तो स्काई सेवन और स्काई एट दो तरह के वर्जन्स में आता है। स्काई सेवन एक सेवन बिट का कोड होता है और स्काई एट एक एट बिट का कोड होता है। इनमें अगर हम डिफरेंस की बात करें तो स्काई सेवन जो कि सेवन बिट का कोड है, इससे वन ट्वेंटी एट कैरेक्टर को रिप्रेजेंट किया जा सकता है। जबकि अगर हम स्काई एट की बात करें तो एट बिट का एक कोड होता है जिससे टू फिफ्टी सिक्स अधिकतम कैरेक्टर रिप्रेजेंट किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में ऑप्शंस नहीं मिले थे, जिसने भी ये क्वेश्चंस भेजे यहाँ पे ऑप्शंस नहीं दिया गया था, तो मे बी सेवन और एट में से कोई एक ऑप्शन रहा होगा जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। और अगर इस क्वेश्चन में ऑप्शंस में सेवन और एट दोनों दिया गया था तो दोनों ही ऑप्शन करेक्ट होंगे। और अगला क्वेश्चन है ब्राउजर में नए टैब खोलने की शॉर्टकट की कौन सी है। ये क्वेश्चन कल भी पूछा गया था और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कंट्रोल प्लस टी। और अगला क्वेश्चन है सीसी में दो बार एड्रेस लिख सकते हैं। तो ये काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, कल भी पूछा गया था, काफी सिंपल सा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ट्रू और इसका फुल फॉर्म होता है कार्बन कॉपी, और जो कि एक ईमेल से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है बार कोड और क्यूआर कोड एक ही बात है, तो शायद इस तरह से पूछा गया होगा बार कोड और क्यूआर कोड एक ही होता है। ये क्वेश्चन ट्रू फॉल्स में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बार कोड और क्यूआर कोड के बारे में हम पहले भी काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन कर चुके हैं, बता चुके हैं क्या होता है, कितने डिजिट्स का होता है या कितने नंबर्स स्टोर कर सकते हैं या कितने कैरेक्टर स्टोर कर सकते हैं, ये काफ़ी डिटेल में हम बता चुके हैं। तो अगर आपने वीडियोस देखे होंगे तो याद आ रहा होगा बार कोड और क्यूआर कोड दोनों अलग अलग होते हैं। बार कोड एक सिंगल डायमेंशन या वन डायमेंशन कोड होता है, जबकि QR code two dimension code होता है। और बार कोड एक हॉरिजॉन्टल कोड है, जबकि क्यूआर की बात करें तो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों डायरेक्शन में होता है, टू डी कोड होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फॉल्स, एक ही बात नहीं है। और अगला क्वेश्चन है आई I N में कितने कैरेक्टर होते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ओके, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए रहे होंगे या एग्जैक्टली क्या ऑप्शन थे इन्होंने नहीं लिखा है, लेकिन मैं इसका राइट आंसर बता दे रहा हूँ। आईआईएन में कोई भी कैरेक्टर नहीं होते हैं, सिर्फ यहाँ पे डिजिट्स होते हैं और टोटल सिक्स डिजिट होते हैं। तो यहाँ पे हो सकता है कैरेक्टर की जगह पे डिजिट लिखा हो, जब इन्होंने क्वेश्चन टाइप किया तो यहाँ पे कैरेक्टर टाइप हो गया, या फिर यहाँ पे अगर कैरेक्टर दिया गया था तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अगर ट्रू फॉल्स में था तो ये फॉल्स हो जाएगा। या फिर यहाँ पे पूछा गया होगा कुछ ऑप्शंस में ऑप्शंस दिए गए होंगे कि वन टू थ्री फोर फाइव इस तरीके से कुछ नंबर्स होंगे और उसमें एक नंबर होगा जीरो जो कि राइट आंसर होगा, क्योंकि इसमें आईआईएन कोड में कैरेक्टर्स नहीं होते हैं, सिर्फ डिजिट्स होते हैं जो कि सिक्स डिजिट होते हैं। और एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि आईआईएन कोड किसके द्वारा इशू किया जाता है, तो एनपीसीआई के द्वारा आईआईएन कोड इशू किया जाता है जो कि एक सिक्स डिजिट का कोड होता है। और अगला क्वेश्चन है full form of FSF। ये क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, आज कई लोगों ने मुझे व्हाट्सएप पे इसका फुल फॉर्म पूछा है। तो आप में से अगर किसी को इस क्वेश्चन का राइट आंसर पता है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। और इसका फुल फॉर्म होता है फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन। आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि कई लोगों ने आज हमें पूछा है व्हाट्सएप पे इसका फुल फॉर्म बता दीजिए। मींस काफ़ी लोगों के एग्जाम में या अलग अलग शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चंस में ये क्वेश्चन काफ़ी पॉपुलर रहा है। और अगला क्वेश्चन है एनपीसीआई की शुरुआत कब हुई? तो इसको हम पहले भी बता चुके हैं, एनपीसीआई की शुरुआत हुई है 2008 में। आपको अगर नहीं पता है तो इसको नोट डाउन कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है रूलर ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? तो रूलर का ऑप्शन होता है व्यू मेन्यू के अंदर। और एक और क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा सकता है कि इसकी शॉर्टकट की क्या होती है, तो इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट प्लस are. अगर आप रूलर को ऑन करना चाहते हैं या ऑफ करना चाहते हैं तो इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑन और ऑफ दोनों के लिए शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाता है। और रूलर ऑप्शन होता है व्यू मेन्यू के अंदर। अगर आप इसको प्रैक्टिकली देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको राइटर ओपन करना है। यहाँ पे आपको डॉटेड फॉर्म में जो दिख रहा है ये क्या है, रूलर। और अगर हम इसको ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट प्लस are का इस्तेमाल करेंगे। ऑफ करना चाहते हैं तो कंट्रोल शिफ्ट प्लस are. तो अगर हम इसको प्रैक्टिकली करके देखें तो सिंपली क्या करना है, कंट्रोल शिफ्ट आर प्रेस करना है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे रूलर हमारा हाइड हो चुका है। अगर इसको अनहाइड करना है, यहाँ पे ऑन करना है तो क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट के साथ में आर की प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे रूलर हमारा वापस आ चुका है। और आप चाहें तो यहाँ पे व्यू मेन्यू के अंदर जा सकते हैं और यहाँ पे आपको रूलर ऑन और ऑफ का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है। और इसकी शॉर्टकट की भी यहाँ पे लिखी गई है। और अगला क्वेश्चन है यूसी ब्राउजर किस देश ने विकसित किया? तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आप जरूर कहीं पे नोट डाउन कीजिएगा। इस पे बेस्ड और भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे यूसी ब्राउजर किस कंपनी ने डेवलप किया और यहाँ पे पूछा गया है किस देश ने विकसित किया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा चाइना।
चाइना ने डेवलप किया है। चाइना की कंपनी है अलीबाबा, जिसकी एक सब कंपनी है जो कि यूसी ब्राउजर डेवलप करती है या इसका डेवलपमेंट देखती है, उसका नाम है यूसी वेब। आप इसको भी नोट डाउन कर सकते हैं। यूसी वेब ने यूसी ब्राउजर को डेवलप किया है और जिसकी पेरेंटल कंपनी है अलीबाबा। और अगला क्वेश्चन है, टेलीग्राम किसने विकसित किया? इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निकोलियन पावेल ने टेलीग्राम को डेवलप किया था, तो आप चाहें तो इसका राइट आंसर कहीं पे नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ पे हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं उनके कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनके राइट आंसर आपको नहीं पता है, तो आप इसको अलग से जरूर नोट डाउन कीजिएगा। और खासतौर पे जब आप एग्जाम देने जाते हैं तो इस तरह के क्वेश्चंस अलग से जरूर रिवाइज करें, क्योंकि काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चंस होते हैं और एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, कैल्क में चौड़ाई कम करने की शॉर्टकट की क्या है? तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑल्ट प्लस लेफ्ट एरो। अगर आप कैल्क में किसी सेल की चौड़ाई कम करना चाहते हैं तो ऑल्ट प्लस लेफ्ट एरो का इस्तेमाल करेंगे। और इसी तरह से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कैल्क में सेल की चौड़ाई को बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑल्ट प्लस राइट एरो। और अगला क्वेश्चन है, परम अनुराग सुपर कंप्यूटर किस देश ने विकसित किया? तो यहाँ पे एक छोटी सी टाइपिंग मिस्टेक है, छोटी मोटी गलतियां हो जाती हैं जल्दबाजी में। तो यहाँ पे आप सभी को पता होगा परम अनुराग इंडिया द्वारा डेवलप किए गए सुपर कंप्यूटर्स हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा इंडिया। और अगला क्वेश्चन है, भीम ऐप एक नगद ऐप है। तो ये थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है, आप लोगों में से देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फॉल्स। भीम ऐप एक नगद ऐप नहीं है। नगद का मतलब होता है कैश, तो यहाँ पे भीम ऐप के द्वारा आप कैश नहीं ले सकते, इससे पेमेंट को ऑनलाइन अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं, तो एक नगद ऐप नहीं है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में आप वर्ड फॉर्मेट में फाइल को सेव नहीं कर सकते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वर्ड फाइल का एक्सटेंशन होता है डॉट डीओसी या फिर डॉट डीओसी एक्स। तो अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में काम कर रहे हैं और आप किसी फाइल को सेव करना चाहते हैं वर्ड फॉर्मेट में, मींस डीओसी या फिर डीओसी एक्स फॉर्मेट में, तो आप इसमें सेव कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे लिखा गया है सेव नहीं कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में मिनिमम जूम क्या है? 10, 15, 20 या फिर 40। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 20% होता है मिनिमम जूम और मैक्सिमम जूम होता है लिब्रे ऑफिस राइटर में 600%। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और इसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस लोगों द्वारा मुझे भेजे गए थे, जिसमें से मैंने कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस आज डिस्कस किए हैं। जल्दी हम बाकी सभी क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं।
और जल्दी इन पे बेस्ड अलग से हम वीडियो अपलोड करेंगे। तो इसी तरह आप लोग भी हमें क्वेश्चंस भेज सकते हैं। क्वेश्चन भेजने के लिए आप हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ पे आप क्वेश्चन नोट डाउन करके उनके स्नैपशॉट भेज सकते हैं या फिर मैसेज में टाइप करके भेज सकते हैं, या फिर आप चाहें तो हमें मेल कर सकते हैं info gyanxp at the rate Gmail dot com, या फिर आप चाहें तो हमारे वीडियोस में कमेंट्स करके भी क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं। और ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि आगे आने वाले दिनों में जो लोग ट्रिपल सी का एग्जाम देते हैं उनको काफ़ी हेल्प मिलते हैं। प्लस आपको पता चलता है आपके द्वारा भेजे गए क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग भी इसी तरह में क्वेश्चंस भेजेंगे। और आज जिन लोगों ने क्वेश्चंस भेजे उन सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.gyanxp.com पर विजिट कर सकते हैं। आपको इस तरह के काफ़ी सारे क्वेश्चंस के मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, तो आप यहाँ से प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.